अगर आप अपनी टेक्निकल एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने मॉर्निंग में ही आपको bank nifty, finnifty और nifty के इंपॉर्टेंट लेवल्स हमने आपको यहाँ पर सेंड कर दिए थे। उसके बाद हमने आपको बताया था कि finnifty में जो है हमारा इवनिंग स्टार पैटर्न बना हुआ है, लेकिन मार्केट ने जो था इस इवनिंग स्टार के पैटर्न को लो को ब्रेक नहीं किया था और यहीं से मार्केट हमारी रिवर्स हो गई थी। और उसके बाद हमने आपको nifty में यहाँ पर बताया था कि यहाँ पर मार्केट में जो पैटर्न बना है nifty में वो हमारा बुलिश एनगल्फिंग यहाँ पर बना था 15 मिनट में, ये हमने आपको सेंड किया था। और इसके बाद आज मार्केट हमारी ऑलमोस्ट अप साइड ही थी क्योंकि nifty में आज मॉर्निंग में मूव था बट finnifty और bank nifty में नहीं था। उसके बाद हमने आपको डायरेक्ट बता दिया था कि 19,400 से लेकर 19,337 के बीच में नो ट्रेडिंग जोन है और जब मार्केट 19,400 के अप साइड निकली तो then market में आपको 140 पॉइंट्स यहाँ से कैप्चर हुए थे जब मार्केट ने अपने इस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के लेवल को ब्रेक किया था। और bank nifty में भी हमने आपको यहाँ पर बता दिया था कि 43,500 से लेकर 43,340 तक यहाँ पर नो ट्रेडिंग जोन है। और इसके बाद भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो bank nifty की हमारी जो हमने इसी के बेसिस पर आप एक को कॉल प्रोवाइड की थी जो कि हमारे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जैकपॉट हुई थी। और bank nifty में हमने यहाँ पर आपको बताया था कि जब हमारी ये आप देख सकते हैं कि जब मार्केट ने इसका हाई को ब्रेक किया था यानी 19,500 को ब्रेक किया था तो then market में हमारा कितना ज़्यादा शार्प यहाँ पर मूवमेंट आया था जो कि हमारा 300 पॉइंट का था। यानी जो कुछ भी मार्केट आवर्स के दौरान बन रहा था वो हम आपको साथ के साथ अपडेट कर रहे थे। तो अगर आप भी इसी तरीके से टेक्निकल एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी यहाँ पर सब्सक्राइब कर दीजिए।
Guys welcome back to my YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. I hope आज आपने finnifty में ट्रेड करके अपना काफ़ी सारा प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि कल मार्केट हमारे मार्केट में हमारे जो सेलर्स हैं वो ट्रैप हो सकते हैं, क्योंकि मार्केट में जो पैटर्न बना हुआ था वो हमारा यहाँ पर बियरिश पैटर्न बना हुआ था, तो जो मार्केट को ट्रैप कर रहा था, सेलर्स को ट्रैप कर रहा था। और हमने आपको बताया था कि ये पैटर्न कब एक्टिव होगा, जब इस पैटर्न का यहाँ से लो ब्रेक होगा तब ये हमारा पैटर्न एक्टिव होगा। लेकिन अगर आज 15 मिनट के टाइम फ्रेम की बात करें तो मार्केट ने आज इस पैटर्न को यहाँ पर एक्टिव भी कराया था, क्योंकि मार्केट का जो कल का हमारा डे लो था यानी जो हमारा वो शूटिंग स्टार यहाँ पर पैटर्न बना हुआ था उसका लो यहाँ से ब्रेक हो चुका था आज मॉर्निंग में। और 15 मिनट की कैंडल में फिर से हमारा ये पैटर्न बना था इवनिंग स्टार का पैटर्न। तो इस पैटर्न का जब यहाँ से लो ब्रेक होता है then हमको अपनी पुट साइड एंट्री यहाँ पर लेनी होती है। अगर इसका हाई ब्रेक होता है तो then आपको कॉल साइड एंट्री लेनी होती है। लेकिन इसका यहाँ से आप अगर ध्यान से देखें तो ये पैटर्न हमारा एक्टिव हो चुका था और बड़े टाइम फ्रेम का पैटर्न था जो हमारा शूटिंग स्टार का वो भी एक्टिव हो चुका था, क्योंकि मार्केट ने आज डाउन ओपनिंग दी थी।
लेकिन यहाँ पर अगर बात करें तो ये जो कैंडल सभी की सभी यहाँ पर बनी हुई थी, ये हमारी यहाँ पर एक ही लेवल पर ये हमारी यानी 19,340 के लेवल पर ही ये बार बार सपोर्ट अपना ले रही थी। तो हमने भी यहाँ से अपनी एक पोजीशन बनाई थी और हम भी यहाँ से ट्रैप होने से बच गए, लेकिन हमने अपनी छोटी क्वांटिटी के साथ अपना जो कॉस्ट पर हमने प्राइस लिया था उस पर ही हमने उसको एग्जिट करवा दिया था। तो यहाँ से हम अपना ट्रैप होने से बच गए। उसके बाद हमने जो सारा दिन मार्केट में कॉल पोजीशन से ही हमने ट्रेड की थी, लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं कि मार्केट का मूव आज इतना ज़्यादा अच्छा नहीं था। मार्केट यहाँ से अप साइड जा तो रही थी, बट मार्केट अगेन जो हमारा था वहीं पर मार्केट वापस आ रही थी। और इन सभी कैंडल्स की बात करें यहाँ पर तो इन कैंडल्स में हमारी वॉल्यूम ही नहीं था और बीच में जो हमारे पैटर्न्स बन रहे थे वो फिर से हमारे यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि ये हमारा एक पैटर्न बना हुआ था। फिर से मार्केट यहाँ से इतनी बुलिश नज़र, डाउन साइड बियरिश नज़र आ रही थी। यहाँ भी बात करें तो पिन बार कैंडल बनी थी जो कि हमारे रजिस्टेंस पर ही थी कल, क्योंकि हमने आपको ये रजिस्टेंस बताए थे। तो मार्केट में जो कल आज मार्केट ने सपोर्ट लिया है, यानी जिसके डाउन साइड मार्केट सस्टेन नहीं हुई थी, वो हमारा यहाँ पर 19,363 का लेवल था। तो लेकिन उसके बाद मार्केट में यहाँ पर हमारा सिर्फ एक बुलिश मूवमेंट आया है और हमने भी अपना यहाँ पर ट्रेड लेकर अपना प्रॉफिट कमाया था। कुछ पॉइंट्स हमने यहाँ से कैप्चर किए थे अपने, हमने यहाँ से एक ट्रेड ली थी। और देन फिर आपको पता ही है कि जब मार्केट ने इस कंसोलिडेशन का, क्योंकि कल भी मार्केट ने यहीं पर हाई लगाया था, और जब मार्केट ने इस कंसोलिडेशन के यानी इस लेवल का ब्रेकआउट किया तो देन हमने फिर से अपनी यहाँ से कॉल पोजीशन को बनाकर अपना काफ़ी सारा प्रॉफिट यहाँ से कैप्चर किया था। आई होप आज भी आपने मार्केट में इस तरीके से अपना प्रॉफिट कैप्चर किया होगा, क्योंकि अगर बात भी करें तो ये सभी कैंडल्स जो 15 मिनट की कैंडल्स है ये हमारी अप साइड ही जा रही थी। यहाँ से हमारी एक लोअर डाउन ट्रेंड हमारी लाइन बनी हुई थी जो कि मार्केट को अप साइड ही लेके जा रही थी। इन कैंडल्स में वॉल्यूम तो नहीं था बट मार्केट ऑलमोस्ट अपनी अप साइड ही थी। और यहाँ की भी बात करें तो ये पैटर्न भी हमने आपको बता दिया था कि बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न हमारा finnifty में बना हुआ है 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो यहाँ से हमने अपनी एक पोजीशन ली थी और फिर देन हमने यहाँ से अपनी एक पोजीशन को लेकर अपना काफ़ी बड़ा प्रॉफिट यहाँ से कमाया है। आई होप आपने भी इस तरीके से अपना प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि मार्केट थी जो काफ़ी टाइम से हमें ट्रैप कर रही थी, क्योंकि मार्केट में यहाँ पे भी अगर देखें तो मार्केट हमारे डाउन साइड ही दिखा रही थी और जो कि आज मार्केट ने यहाँ पर लोगों को ट्रैप करने की कोशिश भी की। तो आई होप आपने जो हमने आपको लेवल्स बताए हुए हैं आपने उसके अकॉर्डिंग अपना प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि पहला जो हमारा टारगेट बनता था वो हमारा 19,465 का ही बनता था और देन टारगेट जो हमने आपको बताया था 19,501 का हमने आपको ये बताया था। आप देख सकते हैं कि इसके अप साइड कैंडल यहाँ पर गई ज़रूर है, बट यहाँ पर हमारी कैंडल होल्ड नहीं हुई है, क्योंकि अगर इनका सेलिंग प्रेशर देखें तो डाउन साइड ही है। और हमने आपको बताया हुआ है कि जब हमारा कोई इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक होता है तो आफ्टर रिटेस्ट और उस कैंडल का जब हाई ब्रेक हो देन आपको फिर से अपनी कॉल पोजीशन को बनाकर चलना होता है। अगर आपने यहाँ से अपनी पोजीशन को ना लिया हो या फिर यहाँ से अपनी पोजीशन को ना लिया हो तो आपने अगेन अगर एंट्री लेनी होती है तो आप इस तरीके से एंट्री ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देखें तो इस पहली जो कैंडल ना कैंडल थी इसका यहाँ से हाई ब्रेक नहीं हुआ था, तो यहाँ पर आप फिर से अपनी ट्रैप हो सकते थे। लेकिन हमने तो अपनी प्रॉफिट अपना ट्रेड यहाँ से और फिर इसके ब्रेकआउट पर लिया था। आई होप आज आपने इस तरीके से ट्रेड करके अपना प्रॉफिट कमाया होगा। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल मार्केट में आप किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, यानी मंडे के लिए आपके कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे जो आपके लिए अब मेन इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट की तरह काम करेंगे, क्योंकि मार्केट जो है अब अपने ऑल टाइम हाई को अचीव कर सकती है और वो हम जाकर देखते हैं अब अपने मंथली वीकली के टाइम फ्रेम पर और डेली के टाइम फ्रेम पर। तो ये हमारा मंथली का चार्ट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। जब हमारा ये लॉन्ग लेग डोजी बनी थी तभी हमने बता दिया था कि जब इसका हाई ब्रेक होगा तो देन आपको एक कॉल पोजीशन बनाने का मौका मिलेगा। और दूसरा हमने आपको ये भी बताया था कि ये इतनी ज़्यादा बुलिश कैंडल बनी हुई है तो मार्केट में अब बायर्स ही रहेंगे, लेकिन आपको जब भी मार्केट डाउन साइड मिलेगी तो आपको अपनी कॉल साइड पोजीशन ही बनाकर चलनी है, जिसको लॉन्ग पोजीशन अपनी ट्रेड जो करता है वो हमने आपको बता दिया था। और लास्ट टू लास्ट वीक भी हमने आपको बताया था कि जब इस कैंडल का यहाँ से हाई ब्रेक हो जाएगा देन फिर से आप अपनी लॉन्ग पोजीशन को बनाकर चल सकते हैं, यानी कॉल पोजीशन को आप बनाकर चल सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर भी देखें मंथली के टाइम फ्रेम पर तो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था वो हमारा ये था, यानी five hundred nineteen thousand five hundred fifty का हमारा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है जो आज हमारा यहाँ से अचीव हो चुका है। तो अब मार्केट का जो इंपॉर्टेंट हमारा रेजिस्टेंस रहता है, यानी ऑल टाइम जो हाई finnifty का रहता है वो है हमारा यहाँ पर 19,773 का। और दूसरा आप बात करें तो यहाँ पर अब बीच में कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप देखें तो कोई भी कैंडल यहाँ तक हमारी नहीं है। तो मार्केट में जब अगर यहाँ से ये लेवल ब्रेक हुआ तो देन आपको फिर से मार्केट में एक बुलिश मूव यहाँ पर नज़र आ सकता है मार्केट में। और वीकली टाइम फ्रेम पर भी हम यहाँ पर जाकर देखें तो लास्ट वीक मार्केट ने यहाँ पर ये इतना अच्छा शूटिंग स्टार का पैटर्न बनाया था। हमने लास्ट फ्राइडे ही आपको बता दिया था कि ये पैटर्न हमारा बना ज़रूर है, लेकिन जब तक इसका लो ब्रेक नहीं होगा, यानी 19,000 का लेवल जब तक ब्रेक नहीं होगा तब तक आपको मार्केट में सेलिंग पोजीशन नहीं बनानी है। और जब तक इसका हाई ब्रेक नहीं होगा तब तक आपको मार्केट में एक अच्छा मूव कॉल साइड आना मुश्किल है। तो आज अगर बात करें तो मार्केट ने जब इसके हाई को यहाँ से ब्रेक किया था, यानी जो भी ये 500 का लेवल हमारा यहाँ से ब्रेक हुआ था, तो देन हमें अगेन यहाँ से एकदम से हमें बहुत ज़्यादा बुलिश मूव नज़र आया था ऑलमोस्ट 60 पॉइंट का। तो इस तरीके से भी आप अपनी ट्रेड को लेकर चल सकते थे। तो यहाँ पर भी अगर हम देखें तो मार्केट का जो हाई लगा था प्रीवियस जो हमारा हाई था 2013 23 का, वो भी हमारा यहीं का था और यहीं से मार्केट हमारी डाउन साइड आई थी। तो अब मार्केट अपने ऑलमोस्ट इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस पर ट्रेड कर रही है। अगर मार्केट अपने इस हाई को ब्रेक कर देती है और इस 5050 के लेवल, सॉरी 19,550 के लेवल के अप साइड सस्टेन होती है, तो देन आपको अपनी फिर से कॉल पोजीशन को बनाकर चलना है, क्योंकि मार्केट में अब कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। मार्केट अपनी यहाँ से फिर ऑल टाइम हाई को अचीव कर सकती है। लेकिन अब आपको ट्रेड सोच समझ कर करना है, मार्केट के आपको थोड़े थोड़े पॉइंट्स अपने कैप्चर करके चलने हैं। तो आई होप ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी कि आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है। और फोर टाइम के हार को भी हम आप बात करें तो हम डेली आपको फोर टाइम के चार्ट का भी हम आपको ट्रेड बताते हैं कि जब मार्केट अपनी प्री पहली फोर आवर की कैंडल के हाई को ब्रेक कर देती है तो देन आपको फिर से कॉल पोजीशन बनानी होती है। आई होप आपने इस चीज़ को भी आज फॉलो करके अपनी ट्रेड को लिया होगा, क्योंकि जो भी हमारी स्ट्रेटेजियाँ होती है वो हम आपको हमेशा बताते हैं और डेली अपनी वीडियो में आपको कंफर्म कर देते हैं। आई होप आज आपने इस अपॉर्चुनिटी का भी फ़ायदा उठाकर मार्केट से अपना प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि लास्ट में हमने जो bank nifty अपनी bank nifty में जो हमने पॉइंट्स कैप्चर किए थे अपने यहाँ से ऑलमोस्ट 200 पॉइंट्स, वो हमने इसी स्ट्रेटेजी पर किए थे जब इस फोर आवर की कैंडल ने अपने हाई को ब्रेक किया था। तो bank nifty की वीडियो भी हम आपको अगले बहुत अच्छी बताने वाले हैं, उसको भी आप ज़रूर देखिएगा। वो हम एक लाख की स्ट्रेटेजी आपको बताएंगे कि आप अपना एक लाख प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं अपने एकदम से लॉट में ट्रेड करके। आप यानी जब मार्केट में 200-300 पॉइंट का एकदम से यानी हमारा सिर्फ 15 या 20 मिनट में जब हमारा डायरेक्ट मूव आता है उसको आप कैसे कैप्चर कर सकते हैं, वो भी हम आपको अपनी उस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। तो आप उस वीडियो को ज़रूर कंप्लीटली अच्छे से देखिएगा, क्योंकि उसमें हमने बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी आपको बताई हुई है जिससे आप मार्केट के बड़े मूव को कैप्चर कर सकते हैं, चाहे वो निफ्टी में आए, चाहे वो bank nifty में आए, चाहे फिर वो हमारा finnifty में आए। आई होप आपको ये पता चल चुका होगा कि अब मार्केट में finnifty का हमारा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, क्योंकि हमने आपको दिखा दिया है कि बड़े टाइम फ्रेम पर हमारा कोई भी अब बीच में कोई भी हमारी कैंडल होल्ड नहीं है, किसी की विग भी नहीं है। तो अब डायरेक्ट मार्केट में हमारे ये जो पॉइंट्स हैं, ये हमारे 200 पॉइंट हमारे ऑलमोस्ट ये हैं, ये आपको डायरेक्ट अचीव होते हुए नजर आएंगे। लेकिन अब ट्रेड आपको सोच समझ के करना है। तो चलिए अब ये देख लेते हैं कि मंडे के लिए हमारे कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस रहेंगे। हमारा रेजिस्टेंस रहेगा वो हमारा यही रहेगा 19,500।
557 का, क्योंकि मार्केट ने आज यहाँ का हाई लगाया है, तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा। और देन हमारे लिए जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है हमारा यहाँ पर 19,604 का। और उसके बाद हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है हमारा यहाँ पर 19,700 का, क्योंकि मार्केट में जब कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है तो जो साइकोलॉजी लेवल होते हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो 700 आपके लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। और देन हमारा जो इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा वो 19,773 का रहेगा, जो कि मार्केट का ऑल टाइम हाई है। आई होप आपको ये रजिस्टेंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और दूसरा तो हम आपको अपने telegram channel पर अपडेट ही कर देंगे कि हमारा बीच का स्विंग कौन सा बनता है। और अब बात करते हैं अपने सपोर्ट की, तो हमारे लिए जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है वो है यहाँ पर 19,471 का। ये आपके लिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट हमारा सपोर्ट रहेगा। और देन हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो है 19,430 का, क्योंकि ये जो लेवल है ये हमारे पास पास ही है बट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके लिए ये सपोर्ट दो दिन से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रख रहे थे मार्केट में। मार्केट ने इन अपने सपोर्ट्स की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट की है। और अब हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा वो होगा 19,390 का लेवल। ये आपके लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा। और देन हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो है हमारा आज का लो, यानी 19,300 यहाँ पर 38 का। ये आपके लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा। आई होप आपको अपने ये लेवल्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे कि आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है, क्योंकि मार्केट ने जो थी आज इन लेवल्स की बहुत ज़्यादा ही रिस्पेक्ट की थी। ये हमारे बीच के स्विंग हैं, यानी 40,330 का, 19,430 का, 19,473 का और 19,390 का वन का। ये हमारे स्विंग है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। आई होप आपको ये अपने लेवल्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे कि मंडे को आपको इनके ऊपर किस तरीके से ट्रेड लेकर अपना प्रॉफिट कमाना है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.